Hello everyone, good evening. आप सभी का Vision Nursing Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत है। साथियों, UP NHM की बम्पर वैकेंसी आपकी नोटिफिकेशन जारी हुआ है, उसी से संबंधित कुछ जानकारी आप लोगों को देना चाहता हूं। अगर आप UP NHM में STAFF NURSE या ANM से रिलेटेड आप लोग तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी फ्यूचर NURSING OFFICER एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। इस भर्ती से रिलेटेड, UP NHM से रिलेटेड अगर आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो इसकी संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के अंदर आपको दी जाएगी। तो आप वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, जानकारी आपको अच्छी लगे तो अपने दोस्तों को इसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। साथियों, जब भी कोई वैकेंसी नई रिलीज होती है फ्यूचर NURSING ऑफिसर्स एग्ज़ाम से रिलेटेड, तो हम उससे रिलेटेड जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से समय समय पे देते रहते हैं। साथियों, UP NHM से रिलेटेड एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होगा, सिलेबस क्या होगा, कौन-कौन से ए, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टोटल क्वेश्चन की संख्या क्या होगी, टोटल समय क्या होगा, बोनस मार्क्स के बारे में क्या अपडेट है, या फिर आप कहें कि फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, इन तमाम तरह की जानकारी अगर आप लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। साथियों, जैसा आपको दिख रहा होगा स्लाइड के अंदर आप लोगों से कि UP NHM की वैकेंसी का अलर्ट है ये, और इसके अंदर दो वैकेंसी आई हैं, एक STAFF NURSE और एक ANM. इनसे रिलेटेड हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। आप लोग देखें नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। एक चीज़ और आप लोग ध्यान रखें कि जैसा कि हर वीडियोस के अंदर मैं आप लोगों को मोटिवेशनल लाइनें आप लोगों को बोलना बोलता रहता हूं, आपको बताता रहता हूं कि देखो इस तरह के एग्ज़ाम्स की अगर आपको तैयारी करनी है तो Vision Nursing Classes के ऑनलाइन और ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोग कनेक्ट हो जाएं और आप लोगों को बहुत सारे एमसीक्यू सेशन दिए जाते हैं, आपसे तरह तरह की टेस्ट सीरीज़ के बारे में आपसे डिस्कस किया जाता है। इसके साथ ही आपकी स्टडी को और ज़्यादा बेहतरीन बनाया जाता है। इसीलिए कि आँखों में नींद बहुत है, आँखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं है, यही समय है कुछ करने का, इसे खोना नहीं है। साथियों, 2023 आप लोगों के लिए बहुत ही लक्की साबित होने वाला है, क्योंकि इस साल के अंदर बहुत ज़्यादा वैकेंसी आने वाली है STAFF NURSE और NURSING ऑफिसर्स की। आपने देखा होगा लगभग आपकी 12 से 13 हज़ार वैकेंसी यहाँ पे UP NHM की ओर से है। इसके साथ ही आपने आरएमएल की वैकेंसी आप लोगों के सामने है, इसके साथ ही यूपी सीएचओ की वैकेंसी आपके सामने है और NORCET 2023, यानी इतने एग्ज़ाम की वैकेंसी तो बिल्कुल आपको आ, इनकी डेट भी आपको पता है कि कब कौन सा एग्ज़ाम होने वाला है। तो आप लगातार तैयारी से जुड़े रहें और रोज़ाना अपनी स्टडी को एक प्लान तरीके से आप लोग करते रहें। साथियों, यहाँ पे जो UP NHM की जो पोस्ट है वो कौन कौन सी आई है, एक तो STAFF NURSE है और एक ANM है। STAFF NURSE की जो टोटल पोस्ट है वो आपको 7924 पोस्ट है और ANM की जो पोस्ट है वो 5689 पोस्ट है टोटल। इसके लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना होगा और इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट है U P N R H M dot government dot in, इसके ऊपर जाके आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके अलावा एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी इन वैकेंसी के लिए, STAFF NURSE और ANM के लिए, तो मैं आपको बता दूं, आपके पास जीएनएम हो, कोई डिप्लोमा आपके पास जीएनएम का हो, या फिर आप बीएससी नर्सिंग हैं, या फिर आप पोस्ट बीएससी नर्सिंग है, अगर इन तीनों में से कोई भी एक डिग्री या डिप्लोमा आपके पास है तो आप लोग STAFF NURSE की भर्ती के लिए एलिजिबल हैं, आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आपने ANM का डिप्लोमा किया है तो ANM वाली वैकेंसी को आप लोग फिल करें। साथ में आपको रजिस्टर्ड होने चाहिए, आपका रजिस्ट्रेशन है वो यूपी स्टेट काउंसिल के द्वारा रजिस्टर्ड होना चाहिए। ये बहुत ही ज़रूरी बात है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। इसके अलावा नेक्स्ट आप लोग देखें एप्लीकेशन फ़ीस क्या होगी। आप लोगों के माइंड में भी होगा कि सर इस एग्ज़ाम की फ़ीस क्या होगी इसको फॉर्म को भरने के लिए, तो इसकी कोई फ़ीस नहीं ली जा रही है एनआरएचएम की ओर से या एनएचएम की ओर से, इसको फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग फिल कर सकते हैं। इसके अलावा एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, सबसे ज़रूरी पॉइंट है ये। किसी भी वैकेंसी के लिए आपको पता है कि जब भी हम किसी वैकेंसी की तैयारी करते हैं तो हमेशा हमारे जहन में एक बात आती है कि भाई उसका पैटर्न कैसा होगा, एग्ज़ाम कैसा होगा, तभी तो हम उसकी बेहतर तरीके से तैयारी कर पाएंगे। तो ये जो एग्ज़ाम है वो सीबीटी बेस होगा, कंप्यूटर बेस आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे और सारे एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और हर क्वेश्चन का मार्क्स एक होगा, यानी हंड्रेड नंबर का आपका पेपर होने वाला है। साथ में आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा, 120 मिनट आपको दी जाएगी और आपसे किसी प्रकार की इस एग्ज़ाम में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखें। मैं स्टार लगा देता हूँ इस पॉइंट के ऊपर, आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं है, सारे के सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं बच्चों। इसके साथ ही नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं और इसके बाद है बोनस मार्क्स, कि इस वैकेंसी के अंदर बोनस मार्क्स भी दिए जाएंगे। किसको दिए जाएंगे बोनस मार्क्स, ये आपके माइंड में आ रहा होगा। तो आपने देखा होगा कोविड पेंडेमिक के अंदर अगर आपने कहीं पे सर्विस किया है या कहीं पे आपने सेवाएं दी हैं किसी गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर या किसी स्टेट गवर्नमेंट के अंदर, तो कोविड मैनेजमेंट सर्टिफिकेट आप लोगों को मिला होगा, उसके आधार पे आपको बोनस मार्क्स दिए गए होंगे। अगर आपने छः महीने कोविड पेंडेमिक में काम किया है तो आपको फाइव परसेंट मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने वन ईयर किया है तो आपको दस परसेंट मार्क्स मिलेंगे और अगर आपने एक साल छः महीने किया है तो आपको पंद्रह परसेंट मार्क्स बोनस के रूप में एक्स्ट्रा दिए जाएंगे।
इसके बाद बात आती है भाई सिलेबस। अगर सिलेबस की बात करें हम तो STAFF NURSE के लिए क्या सिलेबस है। STAFF NURSE के लिए आपको मिडवाइफरी, ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनेकोलॉजी इनके बारे में पढ़ना होगा, सी एच एन के बारे में, फंडामेंटल एम एस एन और हेल्थ एजुकेशन के बारे में आपको पता होना चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में पढ़ना होगा, एनवायरमेंटल हाइजीन के बारे में, न्यूट्रिशन के बारे में आपको पढ़ना होगा, फर्स्ट एड आपको पता होना चाहिए, पीडिया आपके सिलेबस के अंदर है, पीडियाट्रिक नर्सिंग, इन तमाम तरह के जो भी आपके ये टॉपिक हैं Vision Nursing Classes की ओर से टॉपिक वाइज आपको स्टडी करवाई जाएगी। ये सारा का सारा सिलेबस एक रेगुलर और सिस्टमेटिक पैटर्न में आप लोगों को आप, आप लोगों से स्टडी करवाया जाएगा। तो आप Vision Nursing Classes के साथ जुड़ना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं तो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पे आप कनेक्ट हो सकते हैं। साथ में आपको टेस्ट सीरीज दी जाएंगी, इनसे रिलेटेड कि UP NHM में कैसे क्वेश्चन आते हैं उनसे रिलेटेड आपको टेस्ट पेपर आपसे करवाए जाएंगे ताकि आपकी स्टडी है वो और भी ज़्यादा बेहतरीन हो सके और आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट के बारे में भी आपको पढ़ना है, जीके, रीजनिंग और कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन भी यहाँ पे आएंगे तो इनके बारे में भी आपको पढ़ना है। ये सारा syllabus Vision Nursing Classes के ऐप के ऊपर भी आपको मिलेगा। इसके लिए हमने अलग-अलग बैच आपके स्टार्ट किए हैं। यू NORCET 2023 का बैच चल रहा है हमारा 17 नवंबर से। इसके साथ ही 7 दिसंबर से आप लोगों का जो UP NHM है इसका ANM का और STAFF NURSE का सेपरेट सेपरेट बैच आपका स्टार्ट हो गया है, आप आके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसके साथ ही है भाई ANM का सिलेबस क्या होगा, तो ANM के लिए ऑर्गेनाइजेशन जो हमारे हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे सब सेंटर है, पीएचसी है, सीएचसी है और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, इनके बारे में आपको पढ़ना है। साथ में आपको role and responsibility of ANM इसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, code of ethics of ANM, nutrition, vitamin, minerals और बैलेंस डाइट, इनके बारे में आप लोगों को अच्छे से स्टडी करना है। यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछने की संभावनाएं हैं। ह्यूमन बॉडी की स्ट्रक्चर और फंक्शंस के बारे में आपको पता होना चाहिए, यानी एनाटॉमी के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा सबसे ज़्यादा ज़रूरी पॉइंट है कम्युनिकेबल डिजीज़, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन मिलेंगे। डिजीज़ के साइन सिम्टम पता होने चाहिए, केयर क्या करना चाहिए। उसके साथ ही इन्फेंट से रिलेटेड, चिल्ड्रन और एडोलेसेंट, इन सबसे रिलेटेड हेल्थ प्रॉब्लम कौन-कौन सी हैं इंडिया के अंदर और उन हेल्थ प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए कौन-कौन से प्रोग्राम सरकार के द्वारा चलाए जाते हैं, इन प्रोग्राम्स के बारे में आपको स्टडी करना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके साथ ही प्रेगनेंसी और फीटस के बारे में, प्लेसेंटल एबनॉर्मलिटीज़ के बारे में पढ़ना है और प्रेगनेंसी के बाद अबॉर्शन के बारे में, इन तमाम तरह के जो आपके सिलेबस के पार्ट हैं इनको कवर करना है। और Vision Nursing Classes इसी सिलेबस के आधार पे आप लोगों की तैयारी करवाता है।
Vision Nursing Classes से जुड़ने के लिए आप लोग दिए गए हेल्पलाइन नंबर हैं ये, इनके ऊपर आप लोग कनेक्ट हो सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। किसी प्रकार की जानकारी आपको चाहिए तो आप हमसे बात कर सकते हैं, कोई आपका डाउट रह गया हो तो आप हमसे बात कर सकते हैं, या भविष्य में किसी भी NURSING OFFICERS के जो एग्ज़ाम हैं उनसे रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप लोग हमसे हेल्पलाइन नंबर पे बात कर सकते हैं। साथियों, दोबारा आपको बता देता हूं कि न्यू बैच आपका स्टार्ट हो चुका है। सेपरेट सेपरेट बैच आप एडमिशन ले सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं अच्छे से। इसके बाद भाई हमारा सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, फेसबुक के ऊपर, इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब चैनल, इन तीनों जगह पे आप लोग हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। Vision Nursing Classes डालिए और आप लोग इन चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें। साथियों, इंस्टाग्राम पे डेली आपको एक क्विज़ दिया जाता है, उस क्विज़ को आप रोज़ाना सोल्व कर सकते हैं। उस क्वेश्चन को, उसका आंसर आपको मिल जाएगा। उससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है तो वो एक्सपर्ट से आप लोग उस डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। ये सारी सुविधाएं आपको हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इंस्टाग्राम के ऊपर कनेक्ट हो जाएं। इसी के साथ आप लोगों को अगेन एक बार फिर से धन्यवाद करना चाहता हूं और आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, विनम्र मेरा ये आप लोगों से अपील है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस जानकारी को शेयर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसको पता लगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, इस तरह की जानकारी आपको समय-समय पे चाहिए, नई वैकेंसी का नोटिफिकेशन के बारे में आप जानना चाहते हैं, तो फिर हमारे बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जितनी भी नई वैकेंसी हैं जब भी आती हैं तो इनसे रिलेटेड मैं वीडियो बना के आप लोगों को अपडेट देता हूं। और आपका प्यार इसी तरह बना रहे ऐसी मैं उम्मीद करता हूं। इन्हीं शब्दों के साथ एक बार फिर से तहे दिल से आप लोगों का धन्यवाद करता हूं। Thank you so much इतना प्यार देने के लिए। और फिर मिलेंगे कभी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ में। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, खुश रहें।